लेटेस्ट फार्मेसी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन।
हेलो दोस्तों, welcome back to Bright Pharma. हम पढ़ रहे हैं parenteral dosage form. Last video में हमने देखा था इवैल्यूएशन पैरामीटर्स या फिर quality control test of parenteral dosage form, और इस वीडियो में हम Production Facilities के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो देर नहीं करते हैं and let's get started with the parenteral dosage form production facility. The manufacture of parenteral preparation requires special precaution and facilities in order to maintain sterility and freedom from particulate matter. Parenteral preparation बनाने के लिए हमें स्पेशल प्रिकॉशन लेनी पड़ती है या फिर स्पेशल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है। अब तक हमने लैबोरेटरी लेवल में जो जो प्रिपरेशन बनाए, मतलब हमने सॉल्यूशन बनाया, सस्पेंशन बनाया, इमल्शन बनाया, ऑइंटमेंट, सपोजिटरीज, कॉस्मेटिक्स बनाए, क्या उसके लिए हमें कुछ स्पेशल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत पड़ी? नहीं पड़ी। लेकिन पैरेंटल प्रिपरेशन बनाने वाले जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं उन्हें इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है जब वो पैरेंटल प्रिपरेशन बनाते हैं। अब उन्हें कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि जो पैरेंटल प्रिपरेशन उन्होंने बनाया है, जो प्रोडक्ट उन्होंने बनाया है, वो पार्टिकुलेट मैटर से फ्री होना चाहिए और उसने स्टेरिलिटी मेंटेन करनी चाहिए। स्टेरिलिटी क्या होती है? स्टेरिलिटी मतलब हमारा जो प्रिपरेशन है वो स्टराइल होना चाहिए। Sterile means free from micro organism, क्योंकि क्या है ना, हम पैरेंटल प्रिपरेशन जो होते हैं वो डायरेक्टली ब्लड में इंजेक्ट करते हैं, इंट्रावेनस रूट से, इंट्रामस्कुलर रूट से। तो वो इंट्रावेनस रूट से अगर हम प्रिपरेशन इंजेक्ट कर रहे हैं, समझ लीजिए उसमें पार्टिकल्स प्रेजेंट है, पार्टिकल की साइज़ अगर लार्ज होगी तो हो सकता है कि वो हमारे वेंस को ब्लॉक कर दे, राइट, कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो सकती है ना बहुत बड़ी। तो इसीलिए हमें हमारा जो पैरेंटल प्रिपरेशन होता है वो हमेशा फ्री फ्रॉम पार्टिकुलेट मैटर होना चाहिए। अब आप पूछेंगे कि स्टराइल क्यों होना चाहिए, तो स्टराइल होने का भी वजह है, ज़रूरत है, क्योंकि अगर हमारा प्रिपरेशन स्टेराइल नहीं हुआ, उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहे और अगर हम उसे हमारी ब्लड में इंजेक्ट कर रहे हैं ब्लड में इंजेक्ट कर रहे हैं तो हमारे पूरे ब्लड में माइक्रो ऑर्गेनिज्म फैल जाएंगे, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए हमारे प्रिपरेशन को हमेशा स्टेराइल होना चाहिए एंड पार्टिकुलेट मैटर उसमें बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब स्टेराइल तो बनाना है हमें और पार्टिकुलेट मैटर भी नहीं होना चाहिए, तो ये चीज़ें मेंटेन करने के लिए हमें कुछ स्पेशल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत होगी, है ना। क्योंकि इन्वायरमेंट जो होता है ना, इन्वायरमेंट में पार्टिकल्स होते हैं या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो हम अपने नेकेड आइज से नहीं देख सकते, इसीलिए हमें स्पेशल प्रिकॉशंस लेनी पड़ती है कि उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इनकॉर्पोरेशन ना हो एक्सीडेंटली या फिर मैन्युअली। जो भी सोर्सेस होते हैं कंटामिनेशन के, उन चीज़ों को मिनिमाइज़ करके हमें ऐसी फैसिलिटी बनानी पड़ती है जहाँ पे कंटामिनेशन बिल्कुल ना हो, चाहे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का हो या फिर पार्टिकुलेट मैटर का हो। इसीलिए पैरेंटल प्रिपरेशन को बनाने के लिए कुछ स्पेशल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत होती है। ओके, The production area where sterile parenteral preparations are manufactured can be divided into five section. तो अब तक हमने देख लिया कि हमें जो पैरेंटल प्रिपरेशन बनाने होते हैं तो उसमें कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस लेने होते हैं, स्पेशल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत होती है। तो स्पेशल फैसिलिटीज़ कहाँ पे हमें इंस्टॉल करनी होगी? अब हम जब प्रिपरेशन बनाते हैं तो वो होता है प्रोडक्शन एरिया। ये प्रोडक्शन एरिया पांच सेक्शन में डिवाइड किया जाता है। तो जान लेते हैं कि ये पांच सेक्शन कौन से हैं प्रोडक्शन एरिया के, जो पांच पार्ट में डिवाइड किए गए हैं। तो उसमें से first is clean up area, second is preparation area, third is aseptic area, fourth is quarantine area and fifth is finishing and packaging area. तो पैरेंटल प्रिपरेशन जब हम बनाते हैं ना, तो ये पांच एरिया में हम पैरेंटल प्रिपरेशन के डिफरेंट डिफरेंट टास्क परफॉर्म करते हैं। clean-up area में अलग टास्क होता है, Preparation area में अलग टास्क होता है, aseptic area में अलग टास्क होता है, क्वारंटाइन में अलग एंड फिनिशिंग एंड पैकेजिंग में अलग। अब कौन कौन से एरिया में कौन कौन सा टास्क किया जाता है पैरेंटल प्रिपरेशन बनाते वक्त, ये हम one by one in detail देखने वाले हैं। So let's start with clean up area. अब ये जो clean-up area होता है ना, ये aseptic area नहीं होता। ये clean-up area जो होता है उसमें कोई भी असेप्टिक कंडीशन मेंटेन नहीं की जाती, इसलिए aseptic area नहीं होता। All the parenteral products must be free from foreign particles and microorganism. अब पैरेंटल प्रोडक्ट की कंडीशन क्या है कि पैरेंटल प्रोडक्ट ने हमेशा foreign particles and microorganism से फ्री होना चाहिए। The area and atmosphere of the room where manufacturing of parenteral product are done must be free from dust, fiber and microbes. साथ ही साथ जो एरिया या फिर atmosphere हम रूम में यूज़ कर रहे हैं तो वो भी हमेशा फ्री फ्रॉम dust होना चाहिए, उसमें कोई भी fibres नहीं होने चाहिए, माइक्रोब्स नहीं होने चाहिए। तो ये भी प्रिकॉशन हमें लेनी पड़ती है। Clean up area should be constructed to withstand moisture, steam and detergent. जो clean-up area होता है उसे बनाया ही इस तरीके से जाता है ताकि वो moisture, steam and detergent के साथ विथस्टैंड कर पाए। ओके, क्योंकि जो clean-up area होता है वहाँ पे detergent का, steam का इस्तेमाल किया जाता है ताकि उसमें माइक्रोऑर्गेनिज्म का कंटामिनेशन ना हो। तो इसकी वजह से उसका कंस्ट्रक्शन ही इस तरह से होता है कि वो moisture, detergent, steam के साथ विथस्टैंड कर पाए। Ceiling and walls can be coated with materials which should prevent the accumulation of dust and microorganism. साथ ही साथ ये जो clean-up area होता है ना, उसकी जो Ceiling होती है, अपर Ceiling और वॉल्स जो होती है मतलब दीवारें, वो किस चीज़ से कोट की जाती है? वो एक ऐसे मटेरियल से कोट की जाती है जो accumulation of dust and microorganism जो होते हैं उसे प्रिवेंट करे। मतलब होता है ना कि हमारे घर में भी अगर आप ऑब्जर्व करें तो बहुत दिनों तक अगर हमने साफ़ सफाई नहीं की होती है तो दीवारों पे या फिर सीलिंग्स पे dust अक्यूमुलेट होती जाती है। जहाँ पे dust होती है वहाँ पे microorganism भी हो सकते हैं, क्योंकि हम उसे अपने नेकेड आइज से देख नहीं पाते। ओके, तो इसीलिए हम clean up area ऐसा बनाते हैं, उसे इस टाइप के मटेरियल से कोट करते हैं ताकि वो dust या फिर microorganism को अपने ऊपर अक्यूमुलेट ही ना होने दे। Okay, Exhaust fan should be fitted to remove heat and humidity for the comfort of person working in this area. अब क्या होता है कि हमें जो प्रोडक्शन एरिया होता है ना, उसमें विंडोज़ वगैरह अटैच करना अलाउ नहीं होता, क्योंकि क्या होता है कि अगर हम विंडोज़ अटैच करेंगे, उन्हें ओपन करेंगे, तो ओपन करने के बाद उसमें से dust अंदर आ सकती है, microorganism अंदर आ सकते हैं। इसीलिए वहाँ पे विंडोज़ तो नहीं हम ओपन कर सकते, लेकिन उसमें हम क्या अटैच कर सकते हैं, उसमें हम एग्जॉस्ट फैंस अटैच कर सकते हैं। अब ये एग्जॉस्ट फैंस क्या करेंगे, ये जो रूम में clean up area में जो हीट क्रिएट हुई है, ह्यूमिडिटी क्रिएट हुई है, उसे रिमूव करने में हेल्प करेंगे। इससे क्या होगा कि जो पर्सन वहाँ पे काम कर रहा है ना clean up area में, उसे कंफर्ट फील होगा। तो इसीलिए एग्जॉस्ट फैन वहाँ पे अटैच किए जाते हैं। This area should be kept clean so that contaminants may not be carried into aseptic area. अब ये जो clean up area होता है ना, ये aseptic area तो होता नहीं है, लेकिन इसे क्लीन ज़रूर रखा जाता है हमेशा। क्लीन रखने से क्या होता है कि कंटामिनेंट जो होते हैं वो यहाँ पे ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, और यहाँ पे कंटामिनेंट नहीं होंगे तो वो aseptic area में भी, अगर कोई भी पर्सन clean up area में है तो वो अगर aseptic area में जाता है तो अपने साथ उस रूम में अगर कुछ कंटामिनेंट प्रेजेंट होंगे तो उन्हें भी अपने साथ aseptic area में ले जा सकता है। इसीलिए clean up area को हमेशा क्लीन रखना ज़रूरी है ताकि वहाँ पे कंटामिनेंट्स ही ना हो और जो पर्सन aseptic area में जा रहा है वो अपने साथ कोई कंटामिनेंट कैरी ना करे। अब clean up area में क्या होता है तो कंटेनर्स, क्लोजर्स या फिर हमें जो इक्विपमेंट अपरेटस चाहिए होते हैं ना, तो उसे हम यहाँ पे वॉश करते हैं एंड ड्राई करते हैं clean up area में, इसीलिए उसे clean up area ऐसा कहा जाता है। The next part is और next section of production area is preparation area. अब जैसे कि नाम ही इटसेल्फ सजेस्ट कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे क्या होता होगा, यहाँ पे होता होगा Parenteral Dosage Form का प्रिपरेशन, इसीलिए इसे Preparation area कहा जाता है। In preparation area the ingredients of the parenteral products are mixed and preparation is made for filling operation, although it is not essential that this area should aseptic. अब Preparation area में क्या होता है कि हमने अब तक तो ingredient वे कर लिए, सारे ingredient वे कर लिए, तो Preparation area में जाकर हम जो ingredient वे करे हैं या फिर जो ingredient हमें रिक्वायर्ड होते हैं वो ले जाके वहाँ पे उनको मिक्स करेंगे, अपना प्रिपरेशन वहाँ पे प्रिपेयर करेंगे और उसे फिलिंग ऑपरेशन के लिए रेडी करेंगे। तो इतना काम होता है Preparation area में।
अब Preparation area जो होता है वो असेप्टिक नहीं होता या फिर ज़रूरी नहीं है, हो भी सकता है ये aseptic area, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये area भी असेप्टिक हो। बट ये अगर area प्रिपरेशन का area असेप्टिक नहीं है तो भी it's okay, but उसमें स्ट्रिक्ट प्रिकॉशंस लेने होते हैं कि उसमें बाहर से कोई कंटामिनेशन ना आए। But strict precautions are required to prevent any contamination from outside. Preparation area में कोई भी कंटामिनेशन अलाउ नहीं है, इसीलिए स्ट्रिक्ट प्रिकॉशंस लेने पड़ते हैं। ये जो Preparation area होता है वहाँ पे जो कैबिनेट एंड काउंटर जो होते हैं वो स्टेनलेस स्टील से बनाए जाते हैं और इस तरह से फिट किए जाते हैं कि उसे डर्ट को अक्यूमुलेट करने में कोई भी स्पेस अवेलेबल नहीं रहती। ओके, तो इसीलिए स्टेनलेस स्टील का मटेरियल वहाँ पे यूज़ किया जाता है। जो Ceiling होती है, वॉल्स होती है या फिर फ्लोर्स होते हैं Preparation area के, वो अच्छे से सील किए जाते हैं एंड प्रॉपरली पेंट किए जाते हैं ताकि वो अच्छे से क्लीन रह पाए, थरोली क्लीन रह पाए। The next section of production facility is aseptic area. अब इस aseptic area में क्या किया जाता है ये हम जान लेते हैं। From preparation area the parenteral formulation will be transferred to aseptic filling area. अब तक हमने देखा Production Facilities के तीन part. First one is clean up area, second one is preparation area and third one is aseptic aseptic area. Clean up area में क्या करते हैं हम, कंटेनर्स क्लोजर्स वॉश कर लेते हैं, ड्राई कर लेते हैं, ingredient जो चाहिए होते हैं हमें वो भी कर लेते हैं। Preparation area में क्या करते हैं, ingredient को मिक्स करते हैं और उसे प्रिपरेशन में फॉर्मुलेट करते हैं, प्रिपरेशन बना लेते हैं, रेडी करते हैं। और aseptic area में अब हम क्या करेंगे, aseptic area में जो प्रिपरेशन हमने Preparation area में बनाया है उसे aseptic area में ट्रांसफ़र करेंगे ताकि हम उसे असेप्टिकली कंटेनर में फिल कर पाएँ। The parenteral preparation are filter filled into final container and subsequently sealed. Parenteral preparation जो हमने बनाए होते हैं Preparation area में उसे हम फिल्टर कर लेते हैं बैक्टीरियल प्रूफ फिल्टर से। कौन कौन से होते हैं bacterial proof filter? Membrane filter, ठीक है। तो उससे हम फिल्टर कर लेंगे। उससे क्या होगा, जो बैक्टीरियल कंटामिनेशन हो सकता है कि अगर हुआ है तो बैक्टीरिया ऊपर ही रिटेन हो जाएंगे फिल्टर के ऊपर, और हमारा जो प्रिपरेशन होगा वो बैक्टीरिया फ्री प्रिपरेशन होगा। ओके, तो फिल्टर करने के बाद हम उन्हें फाइनल कंटेनर में फिल करेंगे और उसके बाद उन कंटेनर को सील करेंगे। तो ये चीज़ें होती है aseptic area में। The entry of personnel into aseptic area should be through an airlock to maintain sterility. अब aseptic area में जब भी कोई पर्सन, जब भी कोई पर्सनेल या फिर वर्कर कह सकते हैं आप, तो वर्कर अगर aseptic area में एंट्री कर रहा है ना, तो aseptic area का जो एंट्री लेवल होता है तो उसमें एयरलॉक सिस्टम होना चाहिए। एयरलॉक सिस्टम क्या करता है कि वो जो डोर होता है ना, डोर से अगर आप एंट्री कर रहे हो तो आपके ऊपर एक एयर का फ्लश आएगा। वो फ्लश इतना पावरफुल होता है कि अगर आपके ऊपर कोई बैक्टीरिया प्रेजेंट है तो वो आपके ऊपर से हट जाएंगे। तो इस तरह का सिस्टम वहाँ पे होना चाहिए aseptic area का। और ये सब किस लिए किया जाता है? टू मेंटेन स्टेरिलिटी, ताकि microorganisms हमारे प्रिपरेशन में एंटर ना कर पाए। Okay, then specially trained person should be selected to work. अब ये जो पेरेंटल प्रिपरेशन बनाने का या फिर मैन्युफैक्चरिंग करने का जो वर्क होता है ना, ये बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल वर्क है, क्योंकि हम पेशेंट की लाइफ से डील कर रहे हैं ना। उसमें कोई microorganism का इनकॉर्पोरेशन हो गया या फिर पार्टिकुलेट मैटर रह गया तो हो सकता है कि पेशेंट के जान को खतरा हो सकता है। इसीलिए हमें पेरेंटल प्रिपरेशन बनाने के लिए स्पेशली ट्रेंड पर्सन की ज़रूरत होती है। किसी को भी वहाँ पे एंट्री नहीं दी जाती। सबसे पहले वर्कर्स को ट्रेनिंग दी जाती है कि किस तरह से aseptic area में वर्क करते हैं, किस तरह से नहीं करते हैं, तो उसके बाद ही उन पर्सन को aseptic area में अलाउ किया जाता है काम करने के लिए। They must be orderly, neat and reliable. They कौन? The persons who were working over there. जो पर्सन वहाँ पे काम काम करते हैं वो नीट होने चाहिए, रिलायबल होने चाहिए। They are required to wear sterile clothes and should be subjected to physical examination at regular intervals to ensure that they are not carrier of any infectious disease. Okay, अब जो वर्कर्स वहाँ पे काम करते हैं उन्होंने नीट होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए, साथ ही साथ उन्होंने स्टराइल क्लोथ्स पहनने चाहिए और उनका फिज़िकल एग्जामिनेशन पे फिज़िकल एग्जामिनेशन भी डेली रूटीन पे होता है, मतलब डेली बेस रूटीन बेसिस पे उनका एग्जामिनेशन होता रहता है, डेली नहीं होता एक्चुअली, लेकिन रेगुलर इंटरवल पे उनका फिज़िकल एग्जामिनेशन होता है। फॉर एग्जांपल, अगर किसी को खांसी है, सर्दी है, ज़ुकाम है, तो उन टाइप के वर्कर्स को अंदर aseptic area में नहीं भेजा जाता, क्योंकि एयरलॉक सिस्टम से आपके ऊपर सरफेस पर, बॉडी के ऊपर जो बैक्टीरिया है, जो microorganisms है, वो तो फ्लश हो जाएंगे, लेकिन अगर जो वर्कर वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको स्नीजिंग हो रही है, कफिंग हो रही है, तो अगर उनके थ्रू वहाँ पे microorganism चले गए और हमारे प्रिपरेशन को कंटामिनेट कर दिया, तो अगर उनके स्नीजिंग में कुछ बैक्टीरिया हुए या फिर microorganism हुए जो हमारे प्रिपरेशन में एंटर कर गए, तो तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए रेगुलर इंटरवल पे वहाँ पे काम करने वाले वर्कर की फिज़िकल एग्जामिनेशन होती ही है, होनी ही चाहिए। ओके, इससे क्या पता चलता है कि वो जो काम कर रहे हैं वर्कर्स वहाँ पे, उनको कोई इन्फेक्शियस डिसीज़ तो नहीं है, कोई उनको कुछ स्नीजिंग वगैरह तो नहीं है, कफ नहीं है, ताकि वो हमारे प्रिपरेशन को कंटामिनेट ना कर पाए।
There should be minimum movement in the aseptic area. अब ये जो aseptic area होता है वहाँ पे मिनिमम मूवमेंट होनी चाहिए, ज़्यादा हलचल नहीं होनी चाहिए। ज़्यादा हलचल कब नहीं होगी? जब aseptic area में कम लोग जाएंगे। जितने ज़्यादा लोग वहाँ पे जाएंगे उतनी ही ज़्यादा वहाँ पे मूवमेंट होगी और हो सकता है ज़्यादा लोग जाने से वहाँ पे बैक्टीरिया का कंटामिनेशन हो जाए या फिर पार्टिकुलेट मैटर आ जाए, तो इसीलिए aseptic area में हमेशा मिनिमम मूवमेंट होनी चाहिए। अब ये सिर्फ पेरेंटल प्रिपरेशन के लिए नहीं होता है, ये अदर प्रिपरेशन के लिए भी होता है। इवन लैबोरेटरी में भी अगर आप काम कर रहे हैं तो आपके टीचर्स तो आपको बताते ही होंगे कि हमेशा वेइंग बैलेंस के पास ज़्यादा भीड़ ना हो, हमेशा एक या दो लोग ही वहाँ पे जाकर वेइंग करें ताकि इंग्रेडिएंट्स में कंफ्यूजन ना हो। तो हम क्या करते हैं ना, अगर टीचर का हमारे आसपास ध्यान नहीं है तो हम जाते हैं, बहुत सारे लोग गप्पे मारते हैं, वहाँ से ingredient लाते हैं या फिर हो सकता है कि कुछ गड़बड़ कर दे, किसी और ingredient की जगह कोई और ही ingredient हम उठा ले आए। तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए, ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। और इनके सब पेरेंटल प्रिपरेशन हमें aseptic area में तो एकदम मिनिमम मूवमेंट रखनी चाहिए। Okay. Ceiling, walls and floor of aseptic area should be sealed and painted so that they can be washed or treated with aseptic solution or sprayed before use. अब aseptic area की जो ceiling होती है, वॉल्स होते हैं, फ्लोर्स होते हैं, वो सील्ड होने चाहिए और उसे पेंट भी करना चाहिए। अब सील या पेंट क्यों करते हैं हम? एज it is हम हमारे घर पे जो वॉल होती है उस तरह की वॉल्स क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि सील्ड और पेंटेड वॉल जो होती है वो वॉश करने के लिए हमेशा इजी जाती है या फिर असेप्टिक सॉल्यूशन से ट्रीट करने के लिए बिफोर यूज़, मतलब aseptic area use करने से पहले अगर हम उसे असेप्टिक सॉल्यूशन से वॉश कर ले, ट्रीट कर ले या फिर असेप्टिक सॉल्यूशन वहाँ पे स्प्रे कर ले तो उसमें ईजीनेस आता है, आसानी हो जाती है। इसीलिए जो सीलिंग्स, वॉल्स या फिर फ्लोर्स होते हैं aseptic area के, वो हमेशा सील किए जाते हैं या फिर पेंट किए जाते हैं। Stainless steel counter should be fitted on the walls. जो aseptic area होता है वहाँ पे स्टेनलेस स्टील काउंटर्स फिट किए जाते हैं। Mechanical equipment should be housed in stainless steel cabinet in order to prevent dirt to accumulate on it. अब जो मैकेनिकल इक्विपमेंट हम यूज़ करते हैं ना aseptic area में, वो हमेशा स्टेनलेस स्टील कैबिनेट के ऊपर प्लेस किए जाते हैं या फिर उन्हें लोकेट किया जाता है। अब ये क्यों किया जाता है? क्योंकि जो डर्ट या फिर अक्यूमुलेशन ऑफ डस्ट होता है वो स्टेनलेस स्टील के कैबिनेट पे रखने से थोड़ा सा कम होता है या फिर हम उसे काफ़ी हद तक प्रिवेंट कर पाते हैं। इसीलिए उन मैकेनिकल इक्विपमेंट को हमेशा स्टेनलेस स्टील कैबिनेट के ऊपर ही हाउस किया जाता है।
Mechanical parts that will come in contact with the parenteral product should be separated so that they can be sterilized. जो मैकेनिकल पार्ट्स मतलब मशीन के जो पार्ट्स होते हैं जो पेरेंटल प्रोडक्ट के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो उन्हें सेपरेट किया जाता है ताकि हम मुझे उसे अच्छे से स्टराइल कर पाए, स्टरीलाइज कर पाए। The air in the aseptic area should be free from fibres, dust and microorganism. जो aseptic area होता है उसमें जो एयर होती है वो एयर भी हमेशा फाइबर से, डस्ट से या फिर microorganism से फ्री होनी चाहिए। उस एयर में कोई भी डस्ट, फाइबर, microorganism नहीं होने चाहिए क्योंकि एक्चुअल फिलिंग का और सीलिंग का जो काम होता है ये aseptic area में ही होता है। अब एयर को हम microorganism से, डस्ट से या फिर फाइबर से फ्री कैसे बना सकते हैं? तो इसे हम अचीव कर सकते हैं with the help of high efficiency particulate air filters, जिसे हम हेपा, इन शॉर्ट हम high efficiency particulate air filter को हम हेपा कहते हैं। और ये जो हेपा फिल्टर्स होते हैं वो पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर की जो पार्टिकल की साइज़ होती है या फिर microorganism होते हैं पॉइंट थ्री माइक्रोन के अंदर, तो उन पार्टिकल्स को रिटेन करते हैं अपने फिल्टर के ऊपर। मतलब ये फिल्टर करती है high efficiency particulate air filter जो होती है ये हेपा, ये फिल्टर करती है ताकि हमारे प्रिपरेशन में वो fibres, dust, microorganism enter ना कर पाए, हमारे प्रिपरेशन को कंटामिनेट ना कर पाए। HEPA filters are fitted in laminar airflow system in which air free from dust and microorganism flows with uniform velocity. अब आप कहेंगे कि ये हेपा फिल्टर्स कहाँ पे फिट होते हैं, दीवार की कौन सी कॉर्नर पे फिट होते हैं? तो ये जो हेपा फिल्टर्स होते हैं ये लैमिनार एयर फ्लो में फिट किए जाते हैं। लैमिनार एयर फ्लो एक ऐसा सिस्टम होता है जहाँ पे हम अपने पेरेंटल प्रिपरेशन को वहाँ पे सील कर सकते हैं, फील कर सकते हैं। ओके, और ये जो हेपा फिल्टर होते हैं ये लैमिनार एयर फ्लो में फिट किए जाते हैं और उसी में हम अपना फिलिंग का, सीलिंग का सारा ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। तो इसीलिए वहाँ में जो वहाँ के आसपास की जो एयर होती है, लैमिनार एयर फ्लो के अंदर की जो एयर होती है वो एयर डस्ट से फ्री होती है, microorganism से फ्री होती है और ये जो एयर होती है ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी से वहाँ पे आती जाती रहती है। ठीक है, the air is supplied under positive pressure which prevents particulate contamination from sweeping from adjoining areas. अब इस लेमिनार एयर फ्लो से जो एयर सप्लाई होती है वो पॉजिटिव प्रेशर से सप्लाई होती है और ये जो एयर है ये पार्टिकुलेट कंटामिनेशन प्रिवेंट करती है जो स्वीपिंग से या फिर एडजॉइनिंग एरियाज़ की जो स्वीपिंग होती है वहाँ से आ सकती है। ओके, एंड उसके बाद जो aseptic area होता है वहाँ पे यूवी लैंप्स भी होते हैं। यूवी लैंप्स क्या करते हैं, microorganism को किल करने का काम करते हैं। यूवी रेडिएशन आपको तो पता ही होगा, आपने स्टडी भी किया होगा कि यूवी लैंप्स किस तरह से एक्ट करते हैं, यूवी रेज किस तरह से एक्ट होते हैं। तो ये यूवी रेज जो होते हैं वो होते हैं अल्ट्रावायलेट रेज। उससे क्या होता है कि microorganisms किल होते हैं और इसकी वजह से हमारे पेरेंटल प्रिपरेशन में माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कंटामिनेशन नहीं होता। तो इसीलिए यूवी लैंप्स हम लैंप्स हम aseptic area में फिट करते हैं ताकि हमारा जो प्रिपरेशन है वो स्टराइल रह पाए, हम स्टरिलिटी मेंटेन कर पाए। Next is quarantine area. अब क्या होता है कि aseptic area में हमने जो प्रिपरेशन फील किया है, सील किया है, कंटेनर में फील करने के बाद कंटेनर को सील किया है, वो प्रिपरेशन हम Quarantine Area में लाते हैं। A batch of parenteral products after its filling, sealing and sterilization are held up in this area. Okay, filling और सीलिंग के बाद हम क्या करते हैं, उन प्रिपरेशन को aseptic area के बाद में जाके उसे हम किस एरिया में रखते हैं, स्टरिलाइजेशन एरिया में। और स्टरिलाइज करने के बाद हम उसको कहाँ लाते हैं, Quarantine Area में। The random samples of parenteral product of different batches sent in the analytical laboratory for its evaluation. अब Quarantine Area में हमने जो सैम्पल्स रखे हुए हैं उसमें से रैंडम सैम्पल्स हम सिलेक्ट करेंगे और उसमें से डिफरेंट बैचेस जो होती है वो हम एनालिटिकल लैबोरेटरी में सेंड करेंगे उनकी इवैल्यूएशन के लिए। अब इवैल्यूएशन के बाद जो जो प्रोडक्ट क्वालिटी टेस्ट पास करते हैं वो हमेशा फिनिशिंग और पैकेजिंग की तरफ जाते हैं और जो नहीं पास करते हैं फिर उनको हम रिटेस्ट करते हैं या फिर अगर पास नहीं हुए हैं तो उन्हें डिस्कार्ड किया जाता है। लेकिन जो प्रिपरेशन पास हुए हैं, जो बैचेस पास हुई है, उन्हें हम क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट पास किया ऐसा कंफर्म कर देते हैं और फिनिशिंग और पैकेजिंग एरिया में उन्हें सेंड कर देते हैं। एंड the last area और last section of production facility is finishing and packaging area. The parenteral products are properly labelled and packed. तो उसका क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट होने के बाद, प्रिपरेशन का क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट होने के बाद उसे अच्छे से लेबल किया जाता है, प्रॉपरली लेबल किया जाता है, पैक किया जाता है। और प्रॉपर पैकेजिंग जो होती है पेरेंटल प्रोडक्ट की वो इसेंशियल होती है क्योंकि उसे हमें फिजिकल डैमेज से प्रोटेक्ट करना पड़ता है, क्योंकि जो ट्रांसपोर्टेशन में हो हो सकता है कि हमारा जो प्रिपरेशन है उसका जो कंटेनर है वो ब्रेक होने के चांसेस हो सकते हैं। तो इसीलिए फिजिकल डैमेज से प्रोटेक्ट करने के लिए हमें हमारे प्रिपरेशन को अच्छे से पैकिंग करने की ज़रूरत होती है। Next is handling and storage. The labelled container should be packed in cardboard और प्लास्टिक कंटेनर। हमने जो कंटेनर लेबल किए हैं उन्हें कार्डबोर्ड या फिर प्लास्टिक कंटेनर में पैक करना चाहिए। एम्प्यूल जो होते हैं वो पार्टीशन बॉक्सेस में पैक्स किए जाते हैं हमेशा, और पैक पेरेंटल पेरेंटल प्रोडक्ट जो होते हैं वो फाइनली डिस्पोज होने तक टेम्पररीली उसी लास्ट जो एरिया होता है पैकेजिंग एरिया, तो वहाँ पे स्टोर किए जाते हैं, फिनिशिंग एंड पैकेजिंग एरिया में स्टोर किए जाते हैं जब तक कि वो डिस्पोज नहीं हो जाते।
अब हम देख लेते हैं जो अब तक हमने थ्योरेटिकली सीखा कि किस तरह से जो प्रोडक्शन फैसिलिटी होती है वो किस तरह से होती है। So this is the flow chart of parenteral product preparation. सबसे पहले होता है store room for material and equipment. तो उसके बाद हम स्टोर रूम से कहाँ पे जाते हैं? Clean-up area में। Clean-up area में क्या किया जाता है? कंटेनर्स एंड क्लोजर जो हमें पेरेंटल प्रिपरेशन बनाने के लिए रिक्वायर्ड होते हैं उन्हें क्लीन किया जाता है, वॉश किया जाता है और उसके बाद ड्राई किया जाता है। Clean-up area से निकल के हम कहाँ जाते हैं? Preparation area में। Preparation area में हम अपना प्रिपरेशन प्रिपेयर करते हैं और प्रिपेयर करने के बाद हम उसे फिल करने के लिए रेडी कर देते हैं। ingredient मिक्स करते हैं, प्रिपरेशन रेडी करते हैं और सिर्फ फिल करने के लिए हम उसे रेडी कर देते हैं, लेकिन Preparation area में हम फिल नहीं करते। और aseptic area में जाके हमने जो प्रिपरेशन Preparation area में बनाया है उसे हम aseptic area में फिल करते हैं। फिलिंग के बाद सील करते हैं। अब सील करने के बाद अब मैं आपको जो ये रेड एरो में दिखा रही हूँ ना, ये वन वे प्रोसेस है। Preparation area से aseptic area में जाते हैं, लेकिन aseptic area से फिर से Preparation area में आप नहीं आ सकते। ओके, aseptic area से आप जाएंगे Quarantine Area में, Quarantine Area से जाएंगे पैकेजिंग एंड फिनिशिंग area में और उससे लास्ट में जाएंगे storage and its disposal area में। अब आप सोच रहे होंगे कि ये स्टरिलाइजेशन कहाँ से करेंगे। ओके, तो स्टरिलाइजेशन करने के लिए क्लीनअप रूम से एक वे होता है। तो क्लीनअप रूम से आप कहाँ तक जा सकते हैं? स्टरिलाइजेशन एरिया तक। और स्टरिलाइजेशन एरिया आपको दो और रूम से कनेक्ट करता है। तो स्टरिलाइजेशन एरिया आपको Quarantine Area से कनेक्ट करता है, Preparation area से कनेक्ट करता है और aseptic area से भी कनेक्ट करता है। तो अगर आप थोड़ा सा क्लोजली देख रहे हैं इस डायग्राम को तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे मैंने दो टाइप के एरोज यूज़ किए हैं। एक है रेड कलर का जो यूनी डायरेक्शनल है और एक है ग्रीन कलर का जो दो तरफ की त, दो तरफ डायरेक्शन है उसकी, ठीक है। तो ये जो ग्रीन कलर का है ना एरो, तो ग्रीन कलर से आप aseptic area में जा भी सकते हैं और aseptic area से स्टरिलाइजेशन एरिया में आ भी सकते हैं। सेम तरह से स्टरिलाइजेशन से आप Preparation area में भी जा सकते हैं और Preparation area से स्टरिलाइजेशन एरिया में आ सकते हैं, लेकिन आप Preparation area से असेप्टिक फिलिंग एरिया में नहीं जा सकते, क्योंकि Preparation area से अगर आप स्टरिलाइजेशन एरिया में आ गए तो यहाँ पे हम अपना प्रोडक्ट स्टरिलाइज कर लेंगे। ओके, और स्टरिलाइजेशन एरिया से फिर से आप Quarantine Area में जा सकते हैं।
या फिर स्टेरिलाइजेशन यहाँ पे करने के बाद आप aseptic area में जा सकते हैं और aseptic area से फिर से Quarantine Area में जा सकते हैं। लेकिन ये जो मैंने रेड एरो दिखाया है जो यूनिडायरेक्शनल है, तो इससे आप रिटर्न होके नहीं जा सकते। Preparation area से आप स्टोर रूम तक नहीं आ सकते, या फिर असेप्टिक फिलिंग एरिया से Preparation area तक नहीं आ सकते, Quarantine Area से असेप्टिक फिलिंग एरिया तक नहीं आ सकते। सिर्फ आप ये Preparation area से स्टेरिलाइजेशन एरिया तक जा सकते हैं और स्टेरिलाइजेशन एरिया से असेप्टिक फिलिंग एरिया तक जा सकते हैं। ओके, तो aseptic area में क्या किया हमने, हमारा प्रिपरेशन फील किया, सील किया और सील करने के बाद हम कहाँ पे आए, स्टेरिलाइजेशन एरिया में आए। स्टेरिलाइजेशन एरिया में आने के बाद हमने क्या किया, हमारा प्रिपरेशन स्टेरिलाइज किया, क्योंकि aseptic area में हमने सिर्फ फील किया था और सील किया था। स्टेरिलाइजेशन एरिया में आके हमने हमारा प्रिपरेशन स्टेरिलाइज कर लिया। अगर हम डिसाइड करें तो हम फिर से यहाँ पे aseptic area में जाएंगे और aseptic area से होकर Quarantine Area में जाएंगे। और अगर हमें aseptic area में नहीं जाना है फिर से, तो हम डायरेक्टली स्टेरिलाइजेशन एरिया से कहाँ पे जाएंगे, Quarantine Area में जाएंगे। और Quarantine Area से कहाँ जाएंगे हम, पैकेजिंग फिनिशिंग एरिया में। Quarantine Area में क्या होता है, Quarantine Area में ये हम जो बैचेस हमने सील की है तो उसे हम लैबोरेटरी में भेजेंगे, एनालिटिकल लैबोरेटरी में, ताकि हम यहाँ का क्वालिटी टेस्ट परफॉर्म कर पाए। जो भी प्रिपरेशन हमने बनाया है क्या उसने हमारा क्वालिटी टेस्ट पास किए है या नहीं, ये चेक करने के लिए हम यहाँ से प्रिपरेशन भेजेंगे। रैंडम सैंपल हम सिलेक्ट करेंगे और वहाँ से एनालिटिकल लैबोरेटरी में भेजेंगे। तो जैसे ही उनके रिपोर्ट आते हैं, अगर हमारा प्रिपरेशन वो सारे टेस्ट पास कर गया है तो उसके बाद वो पैकेजिंग एंड फिनिशिंग एरिया में जाएंगे। यहाँ पे प्रिपरेशन को पैक किया जाएगा अच्छे से, उनको कार्ड बॉक्स में या फिर जो भी उनका पैकेजिंग मटेरियल होता है उनके साथ उसे रैप किया जाएगा, अच्छे से पैक किए जाएंगे ताकि वो ट्रांसपोर्टेशन की सिस्टम में ब्रेक ना हो। और उसके बाद उनका स्टोरेज एंड डिस्पोजल होगा। ओके, तो ये है flow chart of parenteral product preparation area. तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इंट्रावेनस आईवी एडमिक्सचर जो होते हैं वो किस तरह से बनाए जाते हैं।
ये जो रेड कलर का एरो आप देख रहे हैं उसके सामने मेरे चैनल का लोगो है, वहाँ पे क्लिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और लेफ्ट हैंड साइड में आपको यहाँ पे जो फ्लैश हो रही है वो है मेरे रिलेटेड वीडियो की कुछ लिस्ट, वहाँ पे क्लिक करके आप मेरे रिलेटेड वीडियोस भी देख सकते हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और देखते रहिए bright Pharma.